तुम्हारा ये हक है कि तुम परमेश्वर का विरोध करो और परमेश्वर का इनकार करो, पर बाइबल कहती है विरोध और इनकार करने के बावजूद वह हमसे प्रेम करता है। वह तुमसे इतना प्रेम करता है कि उसने अपने पुत्र को तुम्हारे पापों के कारण मरने के लिए दे दिया। और जब मसीह उस क्रूस पर मरा, हमें उसका कोई अंदाज नहीं कि उस क्रूस पर क्या हुआ, पर हम एक चीज जानते हैं कि उसने उस नर्क और न्याय को ले लिया जो तुम्हारे और मेरे लिए था। हमारे पापों के कारण वह उसे उस क्रूस पर ले गया और इसलिए वह भयानक वाक्य उसके मुंह से निकला, हे परमेश्वर, हे परमेश्वर, तूने मुझे क्यों छोड़ दिया? क्योंकि अगर देखें तो नर्क का संपूर्ण अर्थ परमेश्वर से जुदा होना है। और उसी भयानक समय में एक परछाई परमेश्वर पिता के और परमेश्वर पुत्र के मध्य में जब से अनंत काल का शुरुआत हुआ, पहली बार घटित हुआ। मसीह ने तुम्हारे पापों के लिए नर्क के दर्द को सह लिया।